हम इकठे हुए हैं यहां पर जो हम smart meters लगा रहे हैं जम्मू डिस्टिक में लोगों के काफी सारे doubts हैं काफी उनके शक्षुबा हैं उसको clear करने के लिए मैं आपके माद्यम से जम्मू डिस्टिक की पबलिक को यह बोलना चाहता हूँ कि जो हम smart meter लगा रहे हैं यह उनके भले के लिए हैं और यह बिल्कुल accurate meters हैं लोगों के doubts हैं जैसे मित हैं कि यह meters तेज चलते हैं हमने उसको उस चीज़ को clear करने के लिए यह आपको पताना चाहता हूँ कि यह meters highly accurate meters है and point zero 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 one percentage में error के chances हैं और अब हमने हर sub reason में अपने check meters रख दी हैं जो check meters वो हैं जो meters अगर किसी को doubt है वो executive engineer को application देगा कि मुझे शक्या मेरा meter तेज चल रहा है accordingly उसके घर पे हम एक और meter लगा देंगे एक normal meter जो smart meter नहीं होगा electronic meter लगाएंगे और हम दो दिन उसको watch करेंगे और देख लेंगे consumer के सामने उसकी reading और उसकी reading बराबर आती है और इस से जो भी लोगों को doubt है कि ये meter तेज चलते हैं ये actual में तेज नहीं चलते ये जो actual record करते हैं पहले जो meter थे वो भी actual record करते थे वो भी विल्कुल accurate थे मगर उसमें human interference थी हमारा आदमी जाता था reading लेता था और फिर वाता था उसमें camera गलती लग जाती थी जहां camera वो ग human interface बिल्कुल नहीं है इसमें इसने automatically meeting reading meter reading हमारे data center में बेज़ देनी है और daily basis में बेज़ेगा और हर consumer उसमें सबसे बड़ी अच्छी बात चीए है कि हर consumer अपने mobile पे अपनी ID डाल के अपनी रोज की reading चेक कर सकता है कि मेरी आज की consumption तीन यूनिट है आज की consumption 10 यूनिट है क् मैं तीन करना चाहता हूं तो कम किसी इस्तेमाल करें बिजली तो तीन हो जाएगी accordingly वो देख सकता है कि मेरी हर रोज बिजली कितनी consume हो रही है नमबर टू हमारे हमने सारे सब्डिजन्स में हफ़ते में तीन बार Tuesday, Thursday and Saturday ग्यारा बज़े से लेके एक बज़े तक हमारा स्टाफ रहेगा जिसको भी कोई डाउट है smart meters का especially because बाकी दिन और भी बड़े काम होते हैं तो वो उनकी smart meters की problems को देखेंगे मेरी जनता से यही अपील है कि जो लोग इसको गलत डिरेक्शन दे रहे हैं लोगों को miss guide कर रहे हैं कि यह smart meters ज्यादा बिजली शो कर रहे हैं consumption ज्यादा शो कर रहे हैं वो लोग अपने हमारे office में आए, check meter लें हमारा आदमी जाएगा, check meter लगाएगा, actions आपको application दे, cross check करे बाकी लोगों के गरों में मैं consumers को बोलना चाहता हूं कि परानी appliances लगी होती है, जो power consume ज्यादा करती है, non star rated electrical appliances लगी होती है, वो हटाएं, star rated लगाएं, जिससे उनकी consumption कम होगी, जिस कमरे में बैठते हैं, उसी कमरे में AC चलाएं, AC का temperature जो है, वो 24 डिगरी, 26 डिगरी रखे साथ में फैन चलाएं, कूलिंग ज्यादा होगी, अगर आप star rated लगाएं तो भी उससे efficiency होगी और power consumption जो है, वो कम होगी, हीटर मत इस्तमाल करें, जिस कमरे में बैठे हैं, उसी कमरे में electricity लगाएं, बाद में बहर जब निकलते हैं तो उसको off कर दें, आपकी consumption अपने आप कम हो जागी, और जो लोग गुम्रा कर रहे हैं, कि ये मीटर फास्ट चलते हैं, उनकी बातों में नहीं आएं, डिपार्टमेंट के साथ साथ दें, और जिसको भी अपनी रीडिंग चेक करनी है, वो अपनी एप, अपने यहां पर प्रिंट करके रखी हुई है, ये हमारा ह जेपीडीसीयल.co.in smartmeters, इसको लॉग इन करें, इसमें अपनी डालें और उसमें उनको अपनी कंजप्शन पता चल जाएगी, बिल भी पता चल जाएगा, सारी डीडिंग आजाएगी, इसके अंदर इस smart meter में आपको इतने सारे features हैं, या आप हर रोज का बिल देख सकते हो आलनाई आप पेमेंट कर सकते हो, अपनी कंजप्शन चेक कर सकते हो, अपनी कंजप्शन जब आपकी बढ़े गी तो आप कंट्रोल कर सकते हो, बाइस स्विचिंग और उनको रिप्लेस कर लीजी अगर वो बड़ी पावर ज्यादा पावर खाती हैं, अब कहीं लोग बोलत है, तो भी जो आपका स्टेप अप ट्रांस्फरमर है, वो भी पावर कंजूम करता है, अगर आप घर पे नहीं हैं बाहर जा रहे हैं हफते के लिए दस दिन के लिए तो बिलकुल मीटर से जो लाइन आ रही है वो उसके बाद जो मेन स्विच है उसे आफ की जिए आपकी कं का जाए ये मीटर मैं अप्मोर जब झल जाएंगे तो हमें इसकी रिप्लेस्मेंट कास देनी पड़ेगी ये 5 साल की अंडर वरलृंडी में हैं जब भी डैमेज होंगे इसकी कोई रिप्लेस्मेंट कास नी पड़ेगी हमारी constitutional इसको फ्री डिप्लेस करेगा उर इसको दु सब्सक्राइब करते हैं वहां पे हम 24 गंटे पावर दे रहे हैं मगर कोई फार्ट के कारण या ओर लोडिंग के कारण कहीं पर कोई कंड़क्टर स्नैप हो जाता या टांसरमर डैमेज हो जाता है तो उसलिए वहां पर इंक्रप्शन हा रहे है तो पहले मीटर में ऐसा क्या फ जो पहले मीटर से उसमें कोई फला नहीं था और वो जो आप कह रहे हैं कि पहले हजार पे बिलाता था पांच हजार पे बिलाता है उसकी पहले रीडिंग ही प्रॉपर रिकॉर्डनी की जाती थी वो किसी भी हम यह कह रहे हैं कि जो पराना मीटर और स्मार्ट मीटर दोनों कि एकूरेशी में कोई अबतर नहीं है उसके लिए हम आपको चैक मीटर लगा के देने के लिए त्यार हैं जो भी कंजूमर्स जहां से सैटिस्फाइड नहीं है नए मीटर से वह हमारे पास आए हम उसको चैक मीटर लगाएंगे अगर जितनी रीडिंग उसमें आएगी उसका हम पैसा मांगेंगे उससे ज्यादा तो नहीं मांगेंगे उसकी जो आप बात कर रहे हैं अब उसको ट्रस्ट करेंगे उसको ट्रस्ट करने के लिए हमारे पास इस क्याद लैक जो वर्ल्ड क्लास टेस्टिंग लैब है हमारी जो हमारी टेस्टिंग लैब है उस। इस स्टैंडर की लैब यह आप को पूरे इंडिया में दो प्लाका है उसको यह से कोई भी आद्मी हमारे पास आए हम उसको स्मार्ट मीटर चेक मीटर जो हम लगा रहे हैं उसकी एकुरेसी वहां पे हम आपके सामने टेस्ट करके देंगे और जितनी रीडिंग स्मार्ट मीटर में आ रही है जितनी रीडिंग हमारे चेक मीटर में आएगी हम आपको उसी हिसाब से पैसे लेंगे अब इसमें एक चीज और आप कह रहे हैं एक हजार बिल आ रहा था पांच हजार बिल जब आएगा अब इस वक्त हमारा हुमिट मौसम चल रहा है इस वक्त हो सकता है पांच हजार आएगा अभी एक मिनट एक मिनट मेरी पहले बात सुनेती है उसके बाद जब यह मुस्म अभी आएगा न दिवाली के आज पास हमारा लोड बिल्कुल काम हो जाता है जिसका पांच हजार आ रहा है न अभी वहां पे आपका एक हजार से कम भी आएगा तो तब आप नहीं कहोगे कि प पैसा मांग रहे हैं हम उससे जदा पैसा नहीं मांग दे और अगर आपको यह दिक्कत आ रही है कि स्मार्ट मीटर में ज्यादा तेज़ चल रहा है उसके लिए हम सैटिसफाइग करना हमारा काम है और उसके लिए जिसको भी सैटिस्फेक्शन चाहिए आप आप आपनी है बना कि आजए हम अब कुछ लोगों है कुछ लोगों है मीटर अभी हमारा आप जो रिप्रेजेंटिटिव होगा वह भी उसको साइन करेगा कुछ निवर भी साइन करेगा और कुछ साइन के बाद दो दिन के बाद हम देख लेंगे किसी रिटिंग के अपकर रहा है प्रूज के लोगों है